हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं Cetcip L five M G tablet की जानकारी लेकर आई हूँ। यह सिप्ला कंपनी द्वारा निर्मित है और Levocetirizine इस दवा का घटक है। यह दवा एंटीहिस्टामाइन नामक ड्रग ग्रुप से संबंधित है, जो नाक बहना, आँखों में खुजली या पानी आना, छींकने या पित्ती जैसे लक्षणों को दूर करने में मदद कर सकती है। यह अन्य दवाओं के साथ संयोजन में भी इस्तेमाल किया जाता है। इस टैबलेट की खुराक उम्र, स्थिति की गंभीरता, चिकित्सा इतिहास और पहली खुराक के बाद आपके शरीर की प्रतिक्रिया पर निर्भर करती है। यदि आप इस दवा के लिए निर्धारित होने से पहले इन लार्जर्ड प्रोसेस्ड या किडनी की बीमारी जैसे स्थितियों से पीड़ित हैं तो डॉक्टर को अपने मेडिकल हिस्ट्री के बारे में सूचित करना चाहिए। सूचित करें कि आप दवा का ओवरडोज न लें क्योंकि इससे हानिकारक प्रभाव हो सकते हैं। इस दवा से दस्त, उल्टी और कब्ज जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। ये हल्के दुष्प्रभाव आमतौर पर अपने आप चले जाते हैं। आप अपने डॉक्टर से परामर्श कर सकते हैं यदि वे लंबे समय तक बन रहे हैं। हालांकि कुछ गंभीर दुष्प्रभाव हैं जैसे कि तत्काल उपचार की आवश्यकता होती है, जैसे एलर्जी रिएक्शन जो खुजली, चेहरे या गले की सूजन या दाने का कारण बन सकती है, और किडनी से जुड़ी समस्याएं जैसे पेशाब करने में परेशानी, सामान्य मात्रा में पेशाब में बदलाव या पेशाब में खून आना, धुंधली दृष्टि, त्वचा या आँखों का पीला पड़ना या सांस लेने में तकलीफ या अचानक मूड में बदलाव जैसे उत्तेजित होना, आक्रामक होना, इस तरह से दुष्प्रभाव होते हैं तो आप इस दवा को बंद करके डॉक्टर की सलाह लें। इस दवा की सलाह एलर्जिक राइनाइटिस और अर्टिकेरिया जैसे परिस्थितियों में इस दवा की सलाह दी जाती है। यह दवा सेलेक्टिवली पेरिफेरल एच वन रिसेप्टर्स को रोकती है, जिससे शरीर में हिस्टामाइन का स्तर कम हो जाता है। यह विशेष रूप से पेट और आंत, रक्त वाहिकाओं और फेफड़ों में जाने वाले वायु मार्ग के कारण होने वाली एलर्जी पर काम करता है। Cetcip L tablet को भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। आपके लिए आवश्यक खुराक इस बात के आधार पर भिन्न हो सकती है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। यह दवा आमतौर पर शाम को ली जाती है, लेकिन इसे कैसे लें इस बारे में अपने चिकित्सक की सलाह का पालन करें। इस दवा की आवश्यकता आपको केवल उन दिनों में हो सकती है जब आपके पास लक्षण हो, लेकिन यदि आप इसे लक्षणों को रोकने के लिए ले रहे हैं तो आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। यदि आप खुराक याद रखते हैं या सलाह से पहले इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं। यह दवा आमतौर पर बहुत सुरक्षित है।
सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में नींद या चक्कर आना, थकान और सिर दर्द महसूस करना शामिल है। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ दिनों के बाद चले जाते हैं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी की कोई समस्या या मिर्गी है, आपकी खुराक को संशोधित करने की आवश्यकता है। तो फ्रेंड, इस तरह से Cetcip L tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।